जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube Facebook channel Astro aaj में। मित्रों, आज हम चर्चा कर रहे हैं कुंभ राशि के मासिक राशिफल मार्च की स्थिति के बारे में, क्योंकि फरवरी के महीने में तो सूर्य और शनि की युति बन रही है, द्वंद्वात्मक स्थिति बनी हुई है फरवरी के महीने में। तो बहुत सारे कुंभ राशियों की मेरी टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट में बात हुई, उन्होंने बताया कि बहुत सारी स्थितियां फरवरी के महीने में घटी या घटेंगी, कि जब तक ये वीडियो अपलोड होगी तब तक घटेंगी। तो वो स्थितियां काफ़ी सारी कुंभ राशि वालों ने बताई। पहले मैं वो चर्चा कर लेता हूं जो फरवरी में बताई, वो भी क्यों, क्योंकि सूर्य और शनि की युति है। पहला, पिता या बॉस से अकारण झगड़ा हो गया, ये ज़्यादातर कुंभ राशियों ने बताया। साथ ही साथ शमशान या अस्पताल के अनावश्यक चक्कर लग गए। तीसरी चीज़, सरकारी भुगतान या चालान का भुगतान करना पड़ा। चौथी चीज़, परिवार के अंदर ईएनटी प्रॉब्लम, पेट की समस्या किसी को रही। साथ ही साथ बच्चों से संबंधित टेंशन में कुंभ राशि वाले फरवरी में रहे। अब मार्च का महीना कैसा रहेगा उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। मार्च में सबसे पहले स्वास्थ्य में देखें तो ये कुंडली के अनुसार सूर्य, बुध और शनि तीनों ग्रह आपके स्वास्थ्य भाव में बैठे हैं, तो स्वास्थ्य दो भागों में बढ़ जाएगा मित्रों। एक तारीख से लेकर पंद्रह मार्च तक ईएनटी की प्रॉब्लम, घुटनों के दर्द की प्रॉब्लम, पैर में हल्की चोट भी लग सकती है, या कुत्ता काटना या जानवर से थोड़ी प्रॉब्लम भी आपको हो सकती है। यानी कि पंद्रह मार्च तक कुल मिला के सूर्य, शनि और बुध की ये जो युति बनी है इससे आपको प्रॉब्लम ही रहेगी। सोलह मार्च से और इकतीस मार्च के बीच में जब सूर्य राशि परिवर्तन करेंगे, सूर्य कुंभ से निकलकर आपके धन भाव में चले जाएंगे, तब ये स्थिति ठीक होगी। मित्रों, परिवार के साथ में प्यार प्रेम बढ़ जाएगा, एकाग्रचित्ता आपकी लग जाएगी, संतान पे आप ध्यान देने लगेंगे, योगा जिम करने लगेंगे और स्वास्थ्य की भी जो प्रॉब्लम है चल रही है वो भी आपकी ठीक होने लगेगी। तो याद रखिएगा सोलह के बाद आपके स्वास्थ्य की स्थिति अच्छी है। धन की बात करें तो धन भाव में गुरु और शुक्र दो ग्रह विराजमान है, तो दो भागों में बटेगी। पहला, एक तारीख से लेकर बारह मार्च तक देखा जाए आय और व्यय दोनों ही होता हुआ मार्च के महीने में नजर आ रहा है, खासकर बारह मार्च तक धन में वृद्धि होगी, हल्का धन लाभ भी आपको होगा। धन आपका विवाह शादी पे या समारोह में खर्च होता हुआ भी नजर आ रहा है। परिवार में किसी सदस्य पे भी आपका धन खर्च होगा। तो कुल मिला के आय और व्यय दोनों हो रहे हैं। तेरह तारीख से लेकर और इकतीस मार्च के बीच में शुक्र का राशि परिवर्तन होगा। शुक्र का राशि परिवर्तन के बाद अचानक आपको धन लाभ के योग बनेंगे। बैंक या सरकारी धन लाभ या इन्वेस्टमेंट जो आपने की है वहां से आपको फायदा होगा, या रेंटल आपको रेंटल जो आपका खाली पड़ी है प्रॉपर्टी उसको रेंट पे चढ़ जाएगी तो वहां आपको फायदा होगा। तो कुल मिला के यहां पर आपको धन वृद्धि के योग तेरह मार्च के बाद दिखाई देंगे। अब परिवार भाव की बात कर लेते हैं तो एक तारीख से लेकर और तेरह मार्च तक देखा जाए तो घर में कलेश की स्थिति, क्योंकि चतुर्थ मंगल बैठे हैं और थोड़े वीक बैठे हैं, तो ऐसे में क्या होगा, घर में क्लेश, वाद विवाद या परिवार सदस्यों में ही मनमुटाव रहेगा, चिल्ला चिल्ली घर के अंदर रहेगी, घर में किसी न किसी चिंता से चिंतित रहेंगे आप। फिर 14 तारीख से लेकर और 31 मार्च तक देखा जाए, मंगल के राशि परिवर्तन के बाद स्थिति ठीक हो जाएगी, फैमिली मेंबरों में प्यार, प्रेम और सद्भावना का वास होगा। तो यानी कि 13 तक स्थितियां कुल मिला के ठीक नहीं है, उसके बाद ठीक है। संतान के बारे में बात कर लेते हैं तो संतान भाव में चंद्रमा विराजमान है और संतान भाव के स्वामी देखेंगे तो केंद्र में सूर्य, बुध और शनि के साथ बैठे हैं। यानी कि एक तारीख से लेकर 16 मार्च तक, पहले तो छोटी संतान की बात करें तो उनमें ईएनटी की प्रॉब्लम रहेगी, जिदपन रहेगा, एकाग्रचित्ता की प्रॉब्लम रहेगी। बड़ी संतान यानी 18 प्लस की संतान की बात करें तो उन पे जिदपन रहेगा और माता पिता से वाद विवाद यानी आपसे वाद विवाद बहुत ज़्यादा करने लगेंगे, क्रोध बढ़ जाएगा। 17 तारीख के बाद से लेकर 31 मार्च तक देखा जाए तो छोटी संतान की स्थिति भी ठीक है, बड़ी संतान की वाणी मधुर हो जाएगी, विद्या और करियर में उनको लाभ होगा। तो कुल मिला के संतान का 1 मार्च से लेकर और 16 मार्च तक की स्थिति बहुत बढ़िया नहीं है। बात करते हैं विद्यार्थियों की, तो विद्यार्थियों के लिए देखा जाए 1 तारीख से लेकर और 16 मार्च तक बुरी संगत में पढ़ने के आपके योग बनते हैं, एकाग्रचित्ता में कर्ज में कमी रहेगी, धन का खर्चा अधिक होगा। तो विद्यार्थियों को 16 तारीख तक कोई बुरा काम नहीं करना, नहीं तो आप फंस सकते हैं। 17 से लेकर 31 मार्च तक स्थिति बहुत अच्छी है, विद्या के लिए स्थिति बहुत अच्छी है, लेकिन 16 तक सावधान रहना है। अब बात करते हैं उनकी जो नौकरी करते हैं उनके बारे में बात करें तो 1 तारीख से लेकर और 31 मार्च तक पूरा महीना सामान्य फलदायक रहेगा, लेकिन किसी स्त्री से आपके ऑफिस में मनमुटाव बन सकते हैं। साथ ही साथ काम के सिलसिले में नदी समुद्र की यात्रा के योग बनते हैं। अब बात करते हैं दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन में सबसे पहले हम बात करते हैं प्रेमी प्रेमिका यानी लव कपल के बारे में। तो उनका जो ये जो मार्च का महीना है ये दो भागों में पड़ता है। 1 तारीख से लेकर 15 मार्च तक देखा जाए तो दोनों में आपस में वाद विवाद ज़्यादा रहेगा, पार्टनर के करियर में परेशानी बहुत ज़्यादा रहेगी। तो कुल मिला के जो 15 दिन है आपके पार्टनर के लिए बहुत अच्छा नहीं है, परेशान रहेगा आपका पार्टनर और आपको भी परेशान करने वाला है। 16 तारीख से लेकर 31 मार्च तक देखा जाए तो सूर्य का राशि परिवर्तन होगा, उसके बाद आपके पार्टनर की घर की यात्रा होगी या उनके घर में माता पिता का, या अगर किसी हॉस्टल में रह रहे हैं तो वहाँ माता पिता का आगमन हो सकता है, या आपके पार्टनर का घर का या पैतृक गांव का चक्कर लग सकता है, ऐसा योग बन रहा है। बात करें पति पत्नी की तो 1 तारीख से लेकर 15 मार्च तक देखा जाए तो आपकी पत्नी हेल्थ से बड़ी परेशान रहेंगी, यानी आपका पार्टनर को हाँ, पैरों में दर्द की परेशानी या पैर में हल्की चोट लग सकती है, जानवर से कोई नुकसान हो सकता है, ऐसा योग नजर आ रहा है। 16 तारीख से लेकर 31 मार्च तक देखा जाए तो आपके पार्टनर को करियर में बड़ी खुशखबरी मिलेगी और आपके पार्टनर का घर या पैतृक गांव की यात्रा के योग भी बनते हैं। तो कुल मिला के देखा जाए देखा जाए तो 15 तारीख तक तो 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 बहुत अच्छा नहीं है, 15 के बाद स्थिति ठीक है, यानी 50% महीना खराब, 50% महीना अच्छा है। अब बात कर लेते हैं व्यापारियों की। तो व्यापारियों के लिए देखा जाए तो 1 तारीख से लेकर और 13 मार्च तक की स्थिति देखी जाए तो व्यापार स्थल में रेनोवेशन के योग बन रहे हैं, बिजली मशीन पे आपका धन खर्च होगा, मार्केटिंग टीम से आपके वाद विवाद बढ़ सकते हैं। 14 तारीख से लेकर 31 मार्च तक देखा जाए तो मंगल का राशि परिवर्तन के बाद काम के सिलसिले में आपकी नदी, समुद्र की या विदेश की यात्रा के अचानक योग बनेंगे और काम ये जो मार्च के महीने मध्यम रहेगा, यानी 15 दिन खर्चा ज़्यादा रहेगा और 15 दिन आपका काम बहुत अच्छा रहेगा, काम की स्थिति मध्यम रहेगा। तो मित्रों ये था कुंभ राशि का आ, मासिक राशिफल। और अगर आप ज़्यादा जानना चाहते हैं, क्योंकि ये सामान्य प्रेडिक्शन है, अगर आप अपने बारे में जानना चाहते हैं तो seven two one zero one two four two eight nine मेरा व्हाट्सएप नंबर आ रहा है, इस पर व्हाट्सएप पे आप डिटेल डालिए। आपको क्या करना है, नाम, date of birth, time of birth, place of birth आपको मुझे सेंड करना है और टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट मुझसे बुक करनी है ताकि मैं आपकी कुंडली का विश्लेषण कर सकूं, आपका दशा महादशा का उपाय का उपाय दे सकूं, एनालाइज कर सकूं, आपकी कुंडली में क्या दोष हैं वो बता सकूं। इसके लिए आपको अपॉइंटमेंट बुक करनी है। मित्रों इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, जय माता दी।